तो इस समय की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आप सभी के लिए आ चुका है। आपको बताना चाहता हूँ कि छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के कुल टोटल जो है 900 पदों पर जो है सबसे बड़ी भर्ती जो है इस समय निकल कर आया है। तो जो भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में छात्रावास अधीक्षक बनना चाहते हैं, श्रेणी द के कुल टोटल जो है 900 वैकेंसी से 900 पोस्ट पर जो है भर्ती होना है। आपको बताना चाहता हूँ छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द का पोस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, अपने आप में ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो जो भी स्टूडेंट जो छत्तीसगढ़ में छात्रावास अधीक्षक बनना चाहते हैं, श्रेणी द भर्ती परीक्षा की एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशंस कर रहे हैं, तो आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट्स हैं, लेटेस्ट भर्ती हैं, लेटेस्ट वैकेंसीज हैं। नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है, आप सभी का इंतज़ार भी खत्म हो गया है। आपको बताना चाहता हूँ कि इस समय जो है छत्तीसगढ़ में अनेकों भर्तियाँ निकाले जा रहे हैं और एक के बाद एक जो है अलग-अलग विभागों में जो है एक से बढ़कर एक जो है भर्ती जो है हो पा रहे हैं। तो जितना ज़्यादा आप स्टडी करेंगे, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशंस करेंगे, जितना ज़्यादा आप स्टडी पर फोकस करेंगे, ध्यान देंगे, आपका सिलेक्शन जो है उतने ही ज़्यादा जो है हो पाएगा। और छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द का पोस्ट जो है कम नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा वैल्यूबल पोस्ट है। अगर मैं आपको बताऊं कि किस तरीके से आप जो है छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं, किस तरीके से आप एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर पाएंगे, किस तरीके से आप जो है प्रिपरेशंस कर पाएंगे, तो सबसे पहले तो आपका क्वालिफिकेशन से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जो है बारहवीं पास होना चाहिए। यदि आप बारहवीं पास हैं माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से, तो आप जो है छत्तीसगढ़ में छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल हैं। आप आराम से इसके लिए जो आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपका जो है एक वर्ष का कंप्यूटर्स का डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए। कंप्यूटर्स का डिप्लोमा कोर्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आपने एक वर्ष का I T I Copa किया है या फिर आपने डी सी ए किया है, पी जी डी सी ए किया है, बी सी ए किया है, फिर आपने कंप्यूटर साइंस किया है, तो आप जो है छत्तीसगढ़ में जो है छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। आप आराम से इसके लिए जो आवेदन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत, किसी भी प्रकार की कोई भी सिचुएशंस, कोई भी प्रॉब्लम्स, कोई भी परेशानी आपको जो है फेस करना नहीं पड़ेगा। फिर छत्तीसगढ़ में आप जो है किसी भी गवर्नमेंट जॉब भर्ती परीक्षा के एग्ज़ाम्स की स्टडी प्रिपरेशन जो है बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाएंगे और आपका सिलेक्शन भी then हो पाएगा। तो ये बिल्कुल भी मत सोचो कि यार मेरा हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। आप अपना कोशिश कीजिए, आप अपना प्रिपरेशंस कीजिए। अगर आप अच्छे से जेन्युइन तरीके से प्रिपरेशंस करते हैं, मेहनत करते हैं, उसके बाद बोलिए कि मेरा सिलेक्शन जो है नहीं हो पा रहा है, लेकिन बिना मेहनत किए ये चीज़ें तो बिल्कुल भी मत बोलो कि हमारा सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा। तो छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के कुल टोटल जो है 900 पदों पर जो है भर्ती होना है और 900 वैकेंसी, 900 पोस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितना ज़्यादा आप अपना स्टडी में समय लगाएंगे, प्रिपरेशंस में समय लगाएंगे, उतने ही ज़्यादा आपको कामयाबी मिलेगा, उतने ही ज़्यादा आपको जो है सक्सेस जो है मिलेगा। करत करत अभ्यास, आपको जो है बार बार अभ्यास जो है करना पड़ेगा, बार बार जो है प्रिपरेशंस करना पड़ेगा और कंसिस्टेंट रहकर मेहनत करना होगा, रेगुलर रहकर मेहनत करना होगा। और जितना ज़्यादा आप रेगुलर रहेंगे अपने काम पर, रेगुलरिटी मेंटेन करेंगे और डेली पढ़ाई करेंगे, हर एक चीज़ कोई भी फील्ड में हो, किसी भी प्रोफेशन में आप देख लीजिए, जब आप ना डेली कंसिस्टेंट होकर पढ़ाई करते हैं, डेली अगर रेगुलर मेहनत करेंगे तो उसका रिज़ल्ट जो है, उसका जो बेनिफिट्स है, उसका जो इम्पैक्ट है, वो चीज़ें हमें जो है देखने को मिलता है। अगर आप आज पढ़ाई करेंगे, कल छोड़ देंगे, फिर स्टार्ट करेंगे, इस तरीके से करेंगे तो आपका सिलेक्शन जो है नहीं हो पाएगा, क्योंकि सफलता रेगुलरिटी कंसिस्टेंट से माँगता है। अगर आप रेगुलर हैं अपने पढ़ाई के प्रति, अपने काम के प्रति, तो आपको डेफिनेटली आपका काम अच्छा होगा, डेफिनेटली आप अच्छा सा वर्क कर पाएंगे और डेफिनेटली इसमें आपको जो है सक्सेस जो है, कामयाबियाँ जो है देखने को मिल पाएगी। कामयाबियाँ एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन कामयाबियाँ और सक्सेस जो है एक दिन ज़रूर मिलती हैं। और भले ही आज आपकी ज़िंदगी बेहतर नहीं हो, बेहतर नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपका आने वाला समय बेहतर नहीं होगा। आने वाला समय जो है आज से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। तो आने वाले समय को आज से कहीं ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए हमें आज मेहनत करना होगा। तो जितना ज़्यादा हो सके आप जो है आज में मेहनत कीजिए, आज में स्टडी कीजिए, आज में प्रिपरेशंस कीजिए। और लोग क्या बोलते हैं, लोगों का सो ओपिनियन क्या है, लोगों का थॉट प्रोसेस क्या है, इसके बारे में बिल्कुल भी मत सोचो। आपको सिर्फ अपने बारे में सोचना है। दुनिया क्या बोल रहे हैं, लोग क्या बोल रहे हैं, लोगों का सोच क्या है, लोगों का ओपिनियन क्या है, इससे आपका जो है ज़रा से भी कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए। और आप जो है छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द भर्ती परीक्षा की तैयारी जो है कर सकते हैं। और माननीय श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा बहुत अच्छे अच्छे काम किए जा रहे हैं और एक के बाद एक जो है अनेकों वैकेंसी जो है छत्तीसगढ़ में निकाले जा रहे हैं। बस मैं आपसे यही दरख्वास्त करना चाहता हूँ, यही मैं बोलना चाहता हूँ कि आपको तैयारी अच्छे से करना है, मेहनत आपको अच्छे से करना है। ज़िंदगी में मौके अपॉर्चुनिटीज़ जो है बार बार नहीं मिलते, कुछ ही मौके मिलते हैं हमें ज़िंदगी में। और अगर हमने उस अपॉर्चुनिटीज़ को, उस मौके को अगर हमने नहीं समझा, अगर उस टाइम में भी हम अगर बस टाइम पास किए जा रहे हैं, फालतू के टाइम पास, तो इससे आपकी ज़िंदगी बेहतर नहीं होगा। जैसे आपकी ज़िंदगी चल रहा है वैसे ही आपकी ज़िंदगी चलता रहेगा। तो आज आने वाले समय को आज से कहीं ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए हमें आज में जो है मेहनत करना होगा। और अगर आप आज में ही अगर अच्छे से मेहनत करेंगे, अच्छे से वर्क करेंगे, तभी आपका एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा और आप एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छे से मार्क्स जो है ला पाएंगे और डेफिनेटली इसमें आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। <clears throat> देखिए, सपने देखो, सपने सच होते हैं। बस उस सपनों को पूरा करने के लिए हर एक रोज़ जो है आपको मेहनत करना होगा, बिना किसी स्वार्थ के। आपको अपना काम करते जाना है। देखिए, रिज़ल्ट मिलना या ना मिलना ये आपका हाथ में नहीं है और ये आप डिसाइड नहीं कर सकते कि मुझे रिज़ल्ट मिलेगा या नहीं मेरी ज़िंदगी बेहतर होगा या नहीं, आने वाला समय आज से बेहतर होगा या नहीं, ये आप डिसाइड नहीं कर सकते। आपका काम है सिर्फ मेहनत करना ले तो जो चीज़ आप कर सकते हैं वो काम कीजिए ना। आप मेहनत कर सकते हैं, प्रिपरेशंस कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं, तो वो उस चीज़ को कीजिए। और किसी के बारे में मत सोचिए कि लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे, लोगों का ओपिनियन क्या होगा, लोगों का थॉट प्रोसेस होगा, क्या होगा, कैसा होगा, इसके बारे में जो है बिल्कुल भी मत सोचो। आपको सिर्फ अपने बारे में सोचना है, आपको अपने काम से काम रखना है और जितना ज़्यादा हो सके आपको हार्ड वर्क करना है, जितना ज़्यादा हो सके आपको जो है प्रिपरेशंस करना है। प्रिपरेशंस करने से, तैयारी करने से, मेहनत करने से आपको किसी ने रोका नहीं है, आपको जो है किसी ने टोका नहीं है। इसलिए लोगों की परवाह तो बिल्कुल भी मत करो कि लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे, लोगों को ओपिनियन क्या होगा। सिर्फ अपना काम करते जाओ। और छात्रावास अधीक्षक श्रेणी द के 900 पदों पर जो है भर्तियाँ होने वाली हैं, तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा जो है मेहनत कीजिए, उतने ज़्यादा स्टडी कीजिए। यकीन मानिए आपका समय ज़रूर आएगा, आपका भी वक्त ज़रूर बदलेगा। सो I hope आप लोगों को वीडियो जो अच्छा लगा हो। अगर वीडियोस अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करके रख लीजिए। एंड वीडियोस को जितना हो सके अपने फैमिली में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में वीडियोस को शेयर कीजिए। सो इसी तरीके से मेरे चैनल्स पर जो आप सभी स्टूडेंट को नए नए वीडियोस, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड काफ़ी महत्वपूर्ण जो है जानकारी, अपडेट जो है सूचना, नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। बस जितना हो सके अप्रिशिएट कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके हार्ड वर्क कीजिए और ज़िंदगी में मेहनत करना बिल्कुल भी मत छोड़िए। बस काम करते जाइए, बिना नींद चैन सबको त्याग दो और सिर्फ हार्ड वर्क करो, hard work, hard work and hard work. So अपना ख्याल रखो, तैयारी करो। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। आने वाला समय आज से कहीं ज़्यादा जो है बेहतर होगा।